Hello everyone, commerce adhhyan के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Cost Accounting में जो आपका थर्ड चैप्टर है material cost accounting. इसमें हम देखेंगे bin card क्या होता है, साथ ही साथ इसका फॉर्मेट कैसे बनता है वो भी हम देखेंगे। तो वीडियो के साथ एंड तक बने रहेगा ताकि हर एक पॉइंट आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। Okay, a bin card also known as bin tag और stock card. देखिए बच्चा, जब कभी भी स्टॉक को स्टोर हाउस में रखा जाता है ना, तो उन स्टॉक्स की इंफॉर्मेशन के लिए कुछ कार्ड्स बनाए जाते हैं। उन कार्ड्स में लिखा जाता है कि कौन सा स्टॉक किस डेट का है, कितनी क्वांटिटी में है, कितना ज़्यादा स्टॉक अवेलेबल है और कितना स्टॉक स्टोर से बाहर गया है। ये सारी चीज़ें उस जो bin card होता है उसमें मेंशन होती है। साथ ही साथ कितना स्टॉक बचा हुआ ये चीज़ें भी वहाँ पर लिखी जाती हैं। तो वो होता है आपका bin card, जिसे आप bin tag या stock card भी बोलते हैं। Okay, is a card showing quantitative record of the receipts. ठीक है, that means कि जो भी stocks means material store house को रिसीव हुआ है उसकी सारी की सारी जो क्वांटिटी है, है ना, उसका रिकॉर्ड होता है कि कितनी क्वांटिटी रिसीव हुई, कितनी क्वांटिटी स्टोर हाउस से बाहर गई है, कितनी क्वांटिटी बची हुई है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें पूरा वहाँ पे रिकॉर्ड की जाती हैं bin card में। वो bin card जिस भी स्टॉक या मटेरियल से रिलेटेड होता है वहाँ पर उसको रख देता रख दिया जाता है उस अलमीरा के पास या फिर उस रैक में, जिस रैक में वो पर्टिकुलर स्टॉक या मटेरियल रखा गया है। Okay, issues and closing balance of the material kept in the corresponding bin. देखिए, तो अब कि जो भी स्टॉक रिसीव हुआ, इशू हुआ, उसका क्या क्लोजिंग बैलेंस बचा हुआ है, है ना, मटेरियल से रिलेटेड, तो उसके पर्टिकुलर कैरेस्पॉन्डिंग बिन के सामने उसको रखा जाता है। किसको? Bin card को। ठीक है, बिन समझते हैं एक तरह का, जैसे अलमीरा होती है ना, तो अलमीरा में क्या होता है, सेक्शंस बने होते हैं। अब किसी सेक्शन में मान लीजिए आप अपनी टी शर्ट रख रहे हैं, पैंट रख रहे हैं, साड़ी रख रहे हैं, सूट रख रहे हैं, ठीक है, फिर आपने उससे रिलेटेड रख दिया कि हाँ इसमें मेरा ये वाला कपड़ा रखा हुआ है, इस इतने शर्ट्स, इतनी टी शर्ट्स रखी, इस कलर की रखी हुई हैं, ये हट हटा दी हैं हमने, ये सारी चीज़ें वैसे ही स्टोर हाउस में भी होता है मटेरियल्स के साथ। ठीक है, the bin card is placed in the bin और शेल्फ और is hang hang over the almirah और the rack, otherwise known as bin. ठीक है बच्चे, तो जो भी आपका रैक है या अलमीरा है, जहाँ पर भी पर्टिकुलर मटेरियल रखा गया हो, उस मटेरियल से रिलेटेड उस पर्टिकुलर bin card को उस बिन में या शेल्फ में टांग दिया जाता है। ठीक है, लगा दिया जाता है उनके साथ कि जानकारी मिल सके। जैसे ही आप उसको देखोगे bin card को तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि हाँ ये पर्टिकुलर मटेरियल इस अलमीरा के इस शेल्फ में रखा है, इस रैक पे रखा हुआ है, इस इतनी क्वांटिटी का है। ठीक है, ये सारी चीज़ें।
बहुत आसान हो जाएंगे जानना। And then separate bin cards are prepared for each item of stores and if two different materials are kept in one almirah. देखिए अगर डिफरेंट टाइप का मटेरियल है और उसको एक ही अलमीरा में रख दिया गया है तो वहाँ पर क्या होता है कि दोनों मटेरियल के लिए अलग-अलग बिन कार्ड्स प्रिपेयर किए जाएंगे, है ना, हर एक के लिए, और फिर उनको उसके साथ रख दिया जाएगा। Okay, so two bin cards, one for each, are prepared treating the almirah as two bins. ठीक है, तो एज अ टू बिन्स के तरीके से उसको यूज़ किया जाएगा और दो तरह के मटेरियल के लिए दो तरह का कार्ड भी बिन कार्ड प्रिपेयर किया जाएगा और उस अलमीरा में रख दिया जाएगा। ठीक है, हैंग कर दिया जाएगा, लटका देंगे तो आपको आसानी से पता चल जाएगा कि कौन सा सामान कहाँ पे रखा हुआ है। ओके बच्चा, अब हम बात कर लेते हैं कि इसका जो फॉर्मेट होता है वो कैसे प्रिपेयर होता है और उसी फॉर्मेट को फॉलो करते हुए अगर प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आते हैं पेपर में तो आप उसको कर पाएंगे बहुत ईजीली। ठीक है बच्चा, तो देखिए ये है आपका बिन कार्ड का फॉर्मेट, किस तरीके से आप इसको प्रिपेयर करते हैं। मान लेते हैं कोई कंपनी है एबीसी लिमिटेड, उनका ये पूरा बिन कार्ड है। अब यहाँ पे वो bill number, material code, name of material, location, store ledger, folio number, यहाँ पर आप ये चीज़ें मेंशन करते हैं। उसके बाद मैक्सिमम लेवल, that means कि मैक्सिमम लेवल ऑफ स्टॉक कितना है वो उसको यहाँ पे मेंशन किया जाता है। मिनिमम लेवल ऑफ स्टॉक को यहाँ पे मेंशन किया जाता है, ऑर्डरिंग लेवल के स्टॉक को यहाँ मेंशन किया जाता है, एंड जो आपका ऑर्डरिंग क्वांटिटी होती है उसको यहाँ मेंशन करते हैं, यूनिट्स को यहाँ मेंशन किया जाता है। ठीक है, अब ये टेबल पूरी प्रिपेयर की जाएगी कि कितना मटेरियल स्टोर को टोटल मटेरियल रिसीव हुआ था, उस रिसीव हुए मटेरियल में से कितना मटेरियल इशू हुआ। इशू का मतलब होता है कि स्टोर से बाहर जाना, है ना, कि स्टोर से कितना मटेरियल बाहर चला गया है। अब जितना मटेरियल चला गया उसको जब आप माइनस करेंगे तो उसके बाद अब कितना, किस, कितनी क्वांटिटी का मटेरियल आपके वेयर हाउस में या स्टोर हाउस में बचा हुआ है। ठीक है बच्चा, तो ये जानने में बहुत ज़्यादा हेल्प होती है, तो ये पूरा टेबल बनानी पड़ती है। अब कॉलम में अगर बात करें रिसीट्स की तो ये डेट है, और जी आर एन नंबर की अगर हम बात करें तो ये होता है गुड्स रिसीव नोट्स होता है आपका, जो गुड्स रिसीव होगा तो उसका एक नोट होता है, नंबर जनरेट होता है, तो वो यहाँ पे आप फिल करते हैं। देन कितनी क्वांटिटी का रिसीव हुआ था, है ना, किस डेट को हुआ था। ठीक है, तो ये तो आपका रिसीव का कॉलम हो गया, date, G R N number and quantity है जब रिसीव हुआ होगा। अब बात करते हैं इशू की, तो किस डेट को मटेरियल स्टोर से बाहर गया है, एंड आर ई क्यू एन का मतलब है रिक्विजिशन नंबर। ठीक है, तो ये कितना ज़्यादा रिक्विजिशन नंबर का मतलब होता है कि सामान बाहर से जब लोग मंगाते हैं तो रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें इस सामान की ज़रूरत है और हमें भेज दीजिए, तो स्टोर हाउस उनको भेज देता है। ठीक है, उनके रिक्वेस्ट पे, तो वो उस वो नंबर यहाँ पे फिल होगा, कितनी क्वांटिटी में उन्होंने मांगा हुआ है सामान, वो क्वांटिटी फिल होगी। अब क्या बैलेंस बच गया, बैलेंस में आप क्वांटिटी भी तो मैं मेंशन करेंगे आप, कितनी क्वांटिटी का सामान बचा हुआ है अभी भी, कितनी जो डेट है उस टाइम की डेट क्या है जब बचा हुआ है मटेरियल। ओके, आप चीज़ों को चेक करते हैं एंड इनिशिएट्स कि इनिशियल्स की अगर कितनी सामान की आपको स्टार्टिंग में ज़रूरत पड़ेगी, ये सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन की जाती हैं बच्चे, ठीक है। तो ये पूरा फॉर्मेट किसका है, bin card का फॉर्मेट है। इसी फॉर्मेट के बेसिस पे आप अगर प्रैक्टिकल क्वेश्चंस आते हैं तो आप प्रिपेयर कर सकते हैं। यकीन करती हूँ इस वीडियो में आपको bin card अच्छे से समझ में आ गया होगा कि bin card क्या होता है, उसकी मीनिंग क्या होती है, उसका फॉर्मेट कैसे बनता है, ठीक है, और प्रैक्टिकल क्वेश्चन आते हैं तो कैसे सॉल्व करते हैं। अगर आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी जानने हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं इसे एक दो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी करवा दूंगी तो आपको, ताकि आसानी से आपको हर एक पॉइंट अच्छे से क्लियर हो जाए। ओके, सो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you so much for watching this video.